Hello Friends, आज मैं आपको Top 3 Arbitrage Funds के बारे में बताऊंगा इससे बरे अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे सब्सक्राइब बटन टे क्लिक करके सब्सक्राइब करें और बल इकन प्रेस करें जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे है तो सब्सक्राइब हम देखते हैं Arbitrage होता क्या है Arbitrage is the simultaneous purchase and sale of an asset to profit from a difference in the price It is a trade that profits by exploiting the price differences of identical or similar financial instruments on different markets or in different forms So, that's like a stock market has a price in a ऐसे market और दूसरे market में किसी price आब जैसे BSC का प्राइस के छहाए न एसे इस प्राइस आफे ने से मशाप्राइस के लिए उन्दोरह के difference होता है जाफ थोड़ाता है आफे उट्धादा उठाथ है ndh as a happy leader or your opening units base there so i i would trace fund capital i published fund is a type of mutual fund that leverages the price difference in the cash and derivative markets to generate returns same way to the returns are dependent on the volatility of the asset so these funds are hybrid in nature as they have the provision of investing a sizable पोर्फोलियो इंदेप मार्केट तो एक तरह से हाइब्रिट फंद्स है क्योंकि अपना कुछ पोच्छन देप मार्केट में भी इंवेस्ट पर सकते हैं इन पर सिच्टेशन अफ हाइए परसिस्टेंड वालिटिलिटी अवरिट्रेश फंस प्राइड इन्वेस्टर आसे हैं तो यह फंस ऐसे होते हैं कि जैसे कुछ लंब सम्म आमांट किसी वाश्य पास तो वह इन फंस में पारक कर सकता है क्योंकि यह से फंस होते हैं और इसमें एसा नहीं कि आपने पैसा लोगो आपके वैल्यू कम होगी सो यह डेप्ट शॉर्टरम फंड्स जो शॉर्टरम फंड्स होते हैं उनका एक अल्टरनेटिव है एक साल के बाद अगर इसको सेल करते हैं तो कोई भी टैक्स नहीं लगता है अब जो इसमें पहला फंड हो है आइसे से प्रोडेंशल एक्टी आर्विट्रेश्ट फंड डिरेक्ट प्लान यह देखिए इसका एक्पेंस रस्यों 547 परसेंट है एसेट है और देखिए इसका रिस्ग्रेट लो है और रिटर्न ग्रेट हाई है जब से लांच हो है तो से इसने 8.37 परसेंट दिया है इसका परफॉर्मेंस देखिए एक साल में 6.58 परसेंट दिया है जाकि का रिटर्न 6.28 है और तीन साल में 7.37 दिया है जाकि का रिटर्न 7.05 है और अगर इसके टॉप एक्टी होल्डिंग देंगे तो ITC इंफोसिस यह एक्टी है और यह देप्ट इस्ट्रुमेंट है इसी तरह जो दूसरा फंद है वो इसका जो एक्सपेंस रेशिव है 0.4 परसेंट है और इसका रिटर्न देखेंगे जब से लांच वहा तो प्रसेंट का रिटर्न दिया है इसमें मिनमा इंवस्पेंट पहां जा रहा है अडिशनल लेकर एक्जित लोड अगर तीस दिन से पहले निकालते तो 5.25 परसेंट है तीस दिन के बाद कोई भी एक्जित लोड नहीं है इसमें रिस ग्रेट लो है रिटर्न ग्रेट हाई है अब अगर इसका प्रफॉर्मस देखेंगे तो एक साल में 6.88 परसेंट है जो कि कैटिगरी से बेटर है और तीन साल में 7.67 परसेंट है ये भी अगर एक तीसरा फंड देखते हैं यह है L&T Arbitrage Opportunities Fund डारेक्ट प्लेंट यह इसका Asset Size 160 क्रोर है और इसका Expense Ratio देखी काफी कम है 0.3% और यह L&T Mutual Fund होस का है जब से लांच होया तब से 7.58% का रिटर्न दिया है minimum investment 5000 का है और additional 1000 इसमें भी अगर 30 दिन से पहले निकालते हैं तो 0.5% का exit load है और वाइस कोई load नहीं है risk grade average है return grade high है अगर performance देखें तो 6.8% दिया है एक साल में जैकी category है 6.28 है तीन साल में 7.48% दिया है जैकी category का 7.05% है तो category से बेटर रिटर्न दिया है और इसके एगर holding दिखते है तो इसके kitty में भी है और depth में भी है इसे में और एक चीज़ देखते हैं कि इसका जड़ दिखते कि कैसे होता है कि यूद्ध बिसक्ली आइविच्टेश्ट फंड जो हते हैं यह लड़ रा श्रॉटर्ण जो फंड सुते हैं इस ले इस लिए इंका टैक्सराशन जो हता है वो कर देंदी के तरह होता है तो जो भी आपको रिट най लगा हंड़ेड परसंट वह आपको हमेशा चीज हमें तरह做 रहा है प्युन enfermed निक्तर स्गिन करते है तो उसमें आपको रिटा चीक्क य Bhakati और पैसा आपका जो भी है उनी चाहिए तो अगर आपको पास कुछ फंड है जो किसी एमर्जंसी के लिए रखना चाहते तो उसके लिए भी आप आर्बिट्रेज फंड यूज कर सकते हैं तो टैक्सेशन परपस से एक काफी अच्छा फंड है और सेफ फंड है आपको यह वी के सब्सक्राइब तो शेयर बिलता है थैंक यू